खो जाओ अपनी पढ़ाई में, दूब जाओ अपनी किताबों में, कुछ बन जाओगे ए तो सब पुझेंगे, उपर उड़ जाओगे ए तो सब पुझेंगे, वना यहाँ इंसानियात की कीमत कम और उसके रुद्बे की जादा है, ना संघर्स ना तकलीब तो क्या मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तुफ़ान थम जाते हैं, जब आग लगी हो सीने में, जब तक पढ़ाई के लिए सीने में आग नहीं लगेगी, तब तक आप अपनी मंजिल से कोसो दूर हैं, माना की मंजिल बड़ी मुझे बरी है, आज माइस बड़ी बरी, राहों में दिल में है कुछ कर दिखाने का खुन में आया उबाल ऐसा पिर न देखा धिन या रात है कड़ी मेहनच जिन्दगी में करनी है सब कुछ हार बैठा ऐसी मेरी जिन्दगी है आया एक नया सवेरा मेरी राहों में जिनकी में मैंने जो कुछ मांगा वो सारी तमना पूरी है पढ़ लो आज ही वक्त है कल कभी नहीं आता जब भी आता है आज ही आता है पस्तावा करने के लिए कुछ छोड़ो मत रोने के लिए कुछ छोड़ो मत पढ़ लो यार आज ही वक्त है जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा जो चल रहा है उसके पाव में छाला होगा बिना संघर्स के इंसान चमक नहीं सकता यारो जो जलेगा उसे के दिये में उजाला होगा उदास होने के लिए उम्र पड़ी है नजर उठाओ सामने जिंदगी खड़ी है अपनी हसी को होटो से न जाने देना क्योंकि आपकी मुस्कुराहट के पीछे दुनिया पड़ी है पड़ने के वक्त अपने दिमाग में कुछ आने मत देना मोबाइल को स्विच आप करके साइड में रख देना जब भी निन आएगा तो एक गिलास पानी पी लेना और अपने हाग को ताजे पानी से दो लेना फिर से पढ़ने बैट जाना आज अलस्य के बस में हो जाओगे तो कल पकप पच्ता होगे और दुनिया के लोग पस्तावा करने मालों को नहीं बलकि हाड अब वर्क के करके सफर हो जाने माले लोगों को पहचानते हैं खुद का मोटिवेटर खुद बनो आप अपनी गलतियों को अच्छे से जानते हो और आप अपनी काबिलियत को अच्छे से पहचानते हो सोचने में अपना वक्त बर्बाद मत करो तौफर बनने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ना पड़ता है तुद को बांध रखा है खोल दे अपने दिमाग की खिडखियां और याद कर अपने एम को याद कर अपने सफनों को ये सफना नहीं है ये तेरी जिन्दगी है अपनी कहानी तु खुद ही लिखेगा कोई दूसरा या तीसरा नहीं आने माला है तेरी कहानी लिखने के लिए पढ़ने से दिमाग खुलेगा रास्ते दिखेंगे जिनकी में इज़त, दौला, सहुरत सब कुछ मिलेगा इन किताबों के बतावलत थोड़ा और थोड़ा करके अपने मन को बहलाते जाओ हर हलात में तुम पढ़ते जाओ हर एक घंटा में पास मिनट का ब्रेग लो और फिर से पढ़ते जाओ पढ़ाई करते वक्त अपने आस-पास में सिर्फ जरूरत की चीजों को ही रखो फालतू चीजों को साइड में रख दो संघर्स करते हुए मत घबराना दोस्त क्योंकि संघर्स के दवरान ही इंसान अकेला होता है सफालता के बात तो सारी दुनिया साथ होती है अगर सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सबसे पहले सूरज की तरह तपना सीखो पढ़ो पढ़ो खूप पढ़ो मगर सिर्फ पढ़ना नहीं है पढ़ी हुई बातों को याद भी रखना है पढ़ी हुई बातों को अपनी जिंगी में उतारना है जब पढ़ी हुई बाते जीवन में उतरने लगे तब सफलता के आप करीब पहुँच जाएंगे निरंतर अब भ्यास करो अगर आप भ्यास से एक मंद बुद्धी बालक इस दुनिया का महान वैज्ञानिक बन सकता है अगर एक मंद बुद्धी बालक इस दुनिया का सबसे बुद्धिमान वेक्टी बन सकता है तो आप क्यों नहीं